नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी है, Holi से पहले सौगात कर्मचारी को मिलेगा यह लाभ। कौन कौन सा लाभ मिल सकता है दोस्तों, हम आपको बता दें, आप सभी को पता है कि महंगाई भत्ता यानी कि DA जो ए आई सी पी I index के आंकड़े आते हैं उनके आधार पर मिलता है। तो जो नवंबर तक के आंकड़े अभी तक आ चुके हैं और ये जो DA बढ़ेगा वो उसकी जो है एक जनवरी 2023 से लागू माना जाएगा और Holi से पहले जो है Fitment Factor पर भी जो है विचार हो सकता है। आइए देख लेते हैं। नए साल में केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में एक बार फिर बड़ा उछाल देखने को मिल सकता है। Holi से पहले कर्मचारियों के हाथ दो बड़ी खुशखबरी आ सकती है। इसमें महंगाई भत्ता और Fitment Factor का उपहार शामिल है। ताज़ी ताज़ा मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Holi से पहले केंद्र की मोदी सरकार केंद्रीय कर्मचारियों का 2023 के लिए महंगाई भत्ता बढ़ा सकती है। वहीं Fitment Factor को बढ़ाने को लेकर भी अहम निर्णय लिया जा सकता है। हालांकि अभी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। दरअसल साल में दो बार केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनों का महंगाई भत्ता और महंगाई राहत बढ़ाया जाता है। DA में यह वृद्धि प्रत्येक छह माह में होती है और कितनी होनी है यह ए आई सी पी I index के आंकड़ों पर निर्भर करता है, जो कि लेबर मिनिस्ट्री की तरह से तरफ से जारी किए जाते हैं। अब तक नवंबर तक के आंकड़े आ चुके हैं, जिसमें अंक एक सौ बत्तीस दशमलव पाँच पर रहा है। ऐसे में संकेत मिल रहे हैं कि 2023 में तीन से चार प्रतिशत तक की DA में फिर वृद्धि का ऐलान हो सकता है। इसका लाभ 50 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को और पैंसठ लाख पेंशन भोगियों को मिलेगा। मार्च में हो सकता है ऐलान। वर्तमान में कर्मचारियों को अड़तीस फीसदी DA का लाभ मिल रहा है और अगर DA तीन से चार फीसदी तक वृद्धि होती है तो यह इकतालीस या बयालीस फीसदी हो सकता है। हालांकि दिसंबर के आंकड़े आना बाकी है। दूसरी छमाही में ए आई सी पी I index के आंकड़े के नंबर्स के से तय होगा कि जनवरी 2023 में कितना महंगाई भत्ता बढ़ेगा। इसकी घोषणा मार्च 2023 तक की जा सकती है। वहीं इसे एक जनवरी 2023 से लागू किया जा सकता है। माना जा रहा है कि अगर चार फीसदी DA बढ़ता है तो बेसिक सैलरी में कुल सात सौ बीस रुपये और अधिकतम सैलरी रेंज के कर्मचारियों के लिए बाईस सौ छिहत्तर रुपये प्रति महीने की दर से वृद्धि है। इसके अलावा अन्य भत्तों में भी इस, इसका इजाफा होगा। Fitment Factor पर भी हो सकता है फैसला। महंगाई भत्ते के अलावा बावन लाख केंद्रीय कर्मचारियों को Fitment Factor की सौगात भी मिल सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बजट सत्र से पहले मोदी सरकार कर्मचारियों की बेसिक सैलरी बढ़ाने का फैसला ले सकती है। आगामी चुनावों को देखते हुए सातवें वेतन आयोग के तहत कर्मचारियों का Fitment Factor दो दशमलव पाँच सात से बढ़ाकर तीन या फिर तीन दशमलव छः आठ फीसदी किया जा सकता है। अगर सहमति बनती है तो बेसिक सैलरी अठारह हज़ार से बढ़कर छब्बीस हज़ार हो जाएगी। वहीं अलग अलग लेवल के कर्मचारियों की सैलरी में अलग अलग वृद्धि होगी। हालांकि अभी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है।